किरल में कॉंग्रिस की गुडबाजी खत्म होने का नाम नहीं ले रही है। कॉंग्रिस के कारक्रम में पार्टी के दिगज नेता के मुरली धरन को बोलने का मौका नहीं दिया गया जिसको रेकर बड़ा विवाद उठखड़ा हुआ है। तब आई है जब कॉंग्रिस के दिगज लीडर और पूर्व मुख्यमंत्री के करुणा करण के बेटे मुरली धरन ने कारकर में बोलने का मौका नहीं दिया जाने पर असंतोश व्यक्त किया। के मुरली धरन ने कहा कि उनको जान बूज कर नजर अंदाज किया गया। के पी सी सी के दो पूर्व अध्यक्षों रमेश शिनिथला और एमेम हासन को संबोधन का मौका दिया गया लेकिन उन्हें नहीं दिया गया। मुरली धरन ने ये भी कहा कि उन्होंने अखिल भारतिय कॉंग्रेस समिती के जनरल सेक्रेटरी केसी वेडू गुपाल और केपी सी सी के अध्यक्ष के सुधाकरण से इस बारे में बात की है। मुरली धरन ने उन्हें के ज़िए है कि अगर पार्टी को उनकी सेवाओं की जरूरत नहीं है तो वे उनको बता सकते हैं। चेनितला ने इस पर कहा कि उनको इस मुद्दे की आवशक्ता नहीं कि मुरली धरन को संभवत है इस वजह से बोलने का मौका नहीं दिया गया होगा क्योंकि पार्टी चीफ मलिक आरजुन खड़के को तुरंट लोटना था। अत्यूर्णा थारा कि मौका इस थाक выход झाल साब कि मौका तुरंड़क है, मौका नहीं कि मौका प्मIt कि मौका इस प्याटेःीज। क्योद्दर्ट